तो दोस्तों हमारे डॉक्र साब आ गए हैं अब ये क्रित्रिम गरवाधान करेंगे तो ये इनकी गाड़ी है इनमें इनकी गाड़ी में ये जो टेंक लगा हुआ है इसमें सीमेन बरा हुआ है क्रित्रिम गरवाधान के लिए इनका बैग है जिसमें इनका सामान रहता है स्व यह पानी लगवाग शेंटीस से अर्टीस से शेंटीस की जरूरत होती है जो कि हमने मीटर इसमें डाल रखा है आप देख सकते इसमें देखिए अर्टीस से इसमें प्लास्किक प्रेंजसी निकलाती है इसको इसको सलाई में डाल देते हैं अब देखिए दोस्तों प्रकार से हाथ में पॉली थीन लगा ली जाती है उसके बाद यह डखनों फुलते हैं दो प्रकार का सीमेंन इसमें जो भी आप प्रसान वाईयों को पसंदा बाला सकते हैं जैसे कि हमने साइवाल का सीमें लिया है को देखिए इस प्रकार की स्रेंज में आता है जुए चलिए अब हम चलते अपनी कि गाय के पास तो दोस्तों हम आ गया है अपनी पसुषाला में है यहां पर हमारी एक भैसुई बंदी हुई है और यह हमारी एक गाय है इसके लिए हम करत्रम गरवाधान करवा रहे हैं यह भी एट पर आई हुई है हम पना गलती है विए हम लोग्वादा है अे वोग्ववादा है अखने गारे यहां गौह है वदे हुट अगै करते हैं यहां है कर दो दोस्तों इस तरीके से लासी से स्फूब बांद दिया जाता है गाय को जैसे की पेर मेर ना दे सीमन को निकाल के पहले गरम पानी में डाल दिया जाता है उसके बाद इसे स्रेंज में लगा दिया जाता है इसका उपरी सिरा कैची से काट दिया जाता है और हाथ में थोड़ा सावन लगा लेते हैं जिससे की चिकनाई बनी रहे है कर दो कि अंदर से जो गोबर होता है जो भी निकाल दिया जाता है पहले ही कि अंदर डाल के इसे पीछे से दखेल दिया जाता है जिससे की जो इसमें सीमें था वह बाहर निकल जाता है और स्रेंज खाली बाहर निकल आती है को ला यह को रहा है डवल दनने डवल सीमें डाल लाओ को रहा है कि अच्छी नसल का बच्छडा आपके गाउं में नहीं है तो आप करित्रम गरवादान करवा सकते हैं जैसे कि हमने आपको बताया है हमारा पूरा वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्वाद चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर जरूर करें कि वैसे तो यह की बार सीमें डालने में काम चल जाता है लेकिन दुबारा हमारे डॉक्ट साब ने इसलिए डाल दिया कि बहुत मजबूत रहता है रुपने के लिए ज्यादा आसार रहते हैं अन्यवार